नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज सबसे जरूरी बात सबसे पहले करूंगा और वो ये है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Telegram channel का लिंक दिया हुआ है। उस चैनल पे हम लोग आने वाले तीन से चार दिनों में RO/ARO और APS के लिए एक डेडिकेटेड कंप्लीट तैयारी जो डेली टारगेट बेस्ड के हिसाब से होगी उसको हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। तीन से चार दिन का समय इसलिए क्योंकि इधर बीच हमारी तबीयत थोड़ी सी नासाज है और डॉक्टर्स ने ऐसा रिकमेंड किया है कि आप थोड़ा सा रेस्ट लीजिए, इस वजह से ये प्रोग्राम तीन से चार दिनों में शुरू हो जाएगा। अब देखिए, आपकी जो यूपीपीएससी की अपकमिंग जो मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज हैं उनमें यदि बात की जाए तो RO/ARO और APS की वैकेंसी है, जिसके बारे में ऑफिशियल सूचना आयोग द्वारा अभी हाल ही में दी गई कि RO/ARO की वैकेंसी जहां अक्टूबर के द्वितीय सप्ताह में आएगी, वही APS की वैकेंसी सितंबर के प्रथम सप्ताह में आएगी। अब जाहिर सी बात है कि अगर सितंबर के प्रथम सप्ताह में APS की वैकेंसी आएगी तो ऐसे में इसका जो एग्जाम है वो नवंबर से दिसंबर तक होना लगभग संभावित है। अब ऐसे में इतने कम समय में APS की तैयारी कैसे करें, आज का वीडियो दरअसल उसी आधार पर है, उसी बारे में है। और RO की तैयारी कैसे करें उस पर रिलेटेड हम लोग तमाम सारे वीडियोस पहले भी बनाए हुए हैं, आगे भी बनाते रहेंगे, परंतु आज का ये वीडियो APS के लिए कंप्लीटली डेडिकेटेड है। अब देखिए, APS की तैयारी के बारे में यदि हम लोग बात करें तो यहां पर आपको पता है कि इसमें लगभग यदि हम लोग इसके सिलेबस का मूल्यांकन करें तो उसके हिसाब से हमें समझ में आता है कि यहां पर तैयारी करने वाले लगभग दो लोग हैं। एक तो वो हैं जिनको शॉर्ट हैंड और टाइपिंग आती है और दूसरे वो लोग हैं जिनको शॉर्ट हैंड और टाइपिंग नहीं आती है। ठीक है, अब देखिए, शॉर्ट हैंड और टाइपिंग जिनको आती है वो लोग लगभग इस वैकेंसी की दस से भी ज्यादा साल से प्रतीक्षा कर रहे हैं, यानी यह एक बहुप्रतीक्षित वैकेंसी है। ठीक है, और वही जिनको नहीं आती है उनके लिए एक ये अनायास मिला हुआ फल है जिसको वो लोग लपकना चाहते हैं। वो लोग यूपीपीएससी के अन्य परीक्षा की तो तैयारी करते हैं परंतु APS के लिए कोई डेडिकेटेड तैयारी नहीं कर रहे हैं। अब जितना मेरा अनुभव है, जितनी मेरी बातचीत हुई है लोगों से, उससे ऐसा मुझे समझ में आया कि ये लोग भी इसकी परीक्षा जरूर दे रहे हैं। उसका कारण ये है कि यहाँ पर जो शॉर्ट हैंड और टाइपिंग वाला प्रोसेस है ये सबको पता है कि छह महीने सात आठ महीने में नहीं सीखा जा सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी ये पेपर क्यों देना चाहते हैं, उसका कारण यह है कि शॉर्ट हैंड और टाइपिंग होगी कब तक ये बता पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि APS की वैकेंसी का अपना अच्छा खासा एक इतिहास रहा है और वो कभी भी बहुत जल्दी एग्जाम्स को कंडक्ट नहीं करा पाते हैं। इस बार ऐसी उम्मीद कम है क्योंकि आयोग की कार्यप्रणाली फिलहाल बदली हुई है, लेकिन फिर भी यदि आ, इस टाइप के जो लोग हैं वो भी इस परीक्षा को देना चाहते हैं। यदि समय मिला तो वो लोग शॉर्ट हैंड और टाइपिंग की भी तैयारी कर लेंगे, ऐसा उनका मानना है। इनके लिए यही चुनौती है कि इसमें शॉर्ट हैंड टाइपिंग वो इतना आसान नहीं है सीखना। वहीं इनके लिए एक बड़ी चुनौती ये है कि इनकी वजह से दरअसल जो रिटर्न एग्जाम है, रिटर्न एग्जाम का महत्व बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये लोग जो है वो कट ऑफ बढ़ाएंगे। ऐसा नहीं है कि ये लोग GS नहीं पढ़ते हैं या फिर आ, कुछ भी नहीं पढ़ते हैं। यहाँ पर ये लोग जो है इस सिलेबस से वाकिफ हैं काफी समय पहले से, तो ये लोगों को सिलेबस से बहुत ज्यादा परिचित है और इस वजह से इनकी भी अपनी तैयारी है। परंतु रिटर्न का जो महत्वपूर्ण भूमिका है वो यहाँ पर निर्द्वंद है, उसमें कोई संशय नहीं है कि यहाँ पर रिटर्न की बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है। कई लोगों को मैंने कहते हुए सुना है कि रिटर्न जो है यहाँ पर बस केवल एक रिटर्न एग्जाम है, बस प्री मेंस कुछ नहीं है, एक रिटर्न एग्जाम पास करो हो जाएगा। लेकिन वास्तविकता यह है कि ये रिटर्न एग्जाम जो है ये अपने आप में प्री और प्लस मेंस दोनों का समन्वित रूप है। किस प्रकार से समन्वित रूप है, तो यहां पर देखेंगे ये है इसका सिलेबस, और सिलेबस पे जरा नजर डालें तो सामान्य ज्ञान जहां 100 अंकों का है, सामान्य हिंदी 100 अंकों का है, वही कंप्यूटर ज्ञान ये भी 100 अंकों का है। अब देखिए सामान्य ज्ञान अपने आप में यानी GS का जो पोर्शन है वो अपने आप में इसका पोर्शन काफी ज्यादा है, ठीक है। GS का पोर्शन अपने आप में जब ज्यादा है उसको हमें नवंबर तक कंप्लीट कर पाना एक बड़ी चुनौती है, ठीक है, क्योंकि यहां पर GS ही नहीं होगी बल्कि मैथ्स भी होगी, उसके साथ में आपकी currentaffairs होगी, उसके साथ में कई सारे ऐसे फैक्चुअल प्रश्न होंगे जिनको इतने लंबे इतने कम समय में याद कर पाना मुश्किल होता है। वहीं अगर बात करें सामान्य हिंदी की, तो सामान्य हिंदी यहां पर एक रिटर्न एग्जाम के रूप में होगा, यानी यहां पर यह होगा परंपरागत प्रकार में, कन्वेंशनल टाइप में, जहां पर चीजों को लिखना होता है। और विश्वास मानिए जब बात लिखने की आती है तो ऐसे में आपके लिए पर्यायवाची भी बहुत टफ हो जाता है, क्योंकि नॉर्मली RO ARO जैसे किसी एग्जाम में उसमें हम लोग देखते हैं कि ये पर्यायवाची वहां पर लिखना नहीं होता है, बल्कि ऑप्शंस में से छांटना रहता है कि कौन सा सही है। लेकिन जब लिखना रहता है तो फिर वो समस्या आती है। इसमें यहां पर विलोम शब्द पूछा जाएगा तो वो भी कठिन हो जाता है, और इसी के साथ साथ यहां पर पत्र लेखन वगैरह भी आता है, और उसके साथ यहां पर एक निबंध है जो कि 25 नंबर का पूछा जाएगा। अब ये पत्र और निबंध एक ऐसा विषय है जिसको, जिसके लिए आपको बहुत अच्छी प्रिपरेशन और प्रैक्टिस चाहिए। इसमें यदि आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, लेखन का अभ्यास नहीं करेंगे, तो आप चाहे जितने निबंध पढ़ लीजिए, आप चाहे जितने पत्र पढ़ लीजिए, कुछ ना कुछ गलतियां होती रहेंगी, कुछ ना कुछ कमियां उसमें नजर आती ही रहेंगी।
इस वजह से यहाँ पर ये जो पत्र और निबंध वाला सेक्शन है, इसका अभ्यास करना जरूरी है। तो वहीं ये रिटर्न में चीजों को पर्यायवाची और ये सब भी चीजें, विलोम शब्द है आपका, जो भी चीजें हैं वो सभी चीजें बहुत अच्छे से तैयार होना जरूरी है, क्योंकि वो ऑप्शनल के रूप में नहीं आएगा, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में नहीं आने वाला है। बात करें कंप्यूटर की, कंप्यूटर यहाँ पर एक मेन सब्जेक्ट बन के उभरता है और कंप्यूटर एक ऐसा सब्जेक्ट है जो दरअसल सभी लोग उसमें समान है, मतलब वो यूपीपीएससी की नॉर्मल तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स उसको आमतौर पर नहीं पढ़ते हैं और इस वजह से ये एक सेक्शन ऐसा है जो हमारे लिए कॉम्पिटिटिव एडवांटेज वाला है, यानी अन्य की अपेक्षा आप इसमें एक अच्छी खासी बढ़त बना सकते हैं। यदि APS की वैकेंसी का, इसकी जो तैयारी का लब्बो लुआब कहा जाए, यानी जो इसका क्रक्स कहा जाए, वो ये है कि आपको मेहनत करनी है पत्र पर और निबंध पर, इसका लेखन अभ्यास तगड़े से करना है। उसके साथ साथ में जो ये कंप्यूटर का पोर्शन है उसको बहुत अच्छे से तैयार करना है। अब समस्या ये आती है, देखिए 100 नंबर का कंप्यूटर भी है और 100 नंबर का आपका GS भी है। GS में पढ़ने हैं आपको 15 सब्जेक्ट, ठीक है, और कंप्यूटर में पढ़ना है केवल एक सब्जेक्ट। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि ज्यादातर लोगों को कंप्यूटर का ये पता ही नहीं है। कई लोग मैंने देखा कोर्स वगैरह भी चला रहे हैं, कई सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो कि कंप्यूटर का कोर्स भी चला रहे हैं, सॉरी APS का कोर्स भी चला रहे हैं, उसमें कंप्यूटर का सेक्शन नहीं दे रहे हैं। आप सोचिए 300 में से आप 200 नंबर का तैयारी करा रहे हैं, 100 नंबर की करा ही नहीं रहे हैं, ठीक है। जबकि यहाँ पर कंप्यूटर ही एक वास्तव में ऐसा विषय है जो कि आपको औरों की अपेक्षा बढ़त दिलाएगा, GS नहीं दिलाने वाला है। GS क्यों नहीं दिलाएगा? क्योंकि GS में सब लोग लगभग जो तैयारी कर रहा है उसके थोड़े ही नंबर आगे पीछे होते हैं, मतलब वो नंबर हो सकता है 10 का ही गैप हो। लेकिन निबंध की बात की जाए तो जिसने अच्छा लिखा उसको 20 नंबर मिल सकते हैं और जिसने खराब लिखा उसको 5 नंबर भी मिल सकते हैं। तो यहाँ पे आप 15 नंबर की बढ़त बना सकते हैं। पत्र लेखन जो सही लिखेगा उसको पूरे में पूरे भी मिल सकते हैं या फिर एक दो नंबर कट के भी मिल सकते हैं। वही अगर आ, ये मान लीजिए कि 10 में से 8 नंबर मिल गए और किसी को उससे कम भी मिल सकते हैं। वही कंप्यूटर की बात करें तो 100 में जिसने अच्छा किया वो इसमें अच्छी खासी बढ़त बना सकता है औरों की अपेक्षा। तो इस वजह से कॉम्पिटिटिव एडवांटेज के हिसाब देखें तो ये तीन विषय बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। GS यहाँ पे एक ऐसा विषय है जिसकी अपने आप में बहुत चुनौती है और वो चुनौती बड़ी ये है कि इतने कम समय में उसको कैसे कंप्लीट किया जाए। इन सभी की एक गाइडेड तरीके से, मतलब हर चीज पे कैसे हम लोग उसको कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं और किस तरीके से आपकी सिलेबस कंप्लीट हो, उन सभी विषयों पर हम लोग अपनी एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं टेलीग्राम ग्रुप पर, जिसके बारे में आपको पहले ही बता दिया गया है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग उससे ज्वाइन हो सकते हैं। कुछ दिनों में शुरू हो जाएगा।
और देखिए यहाँ पर APS के लिए जो भी चीजें हैं वो आप लोग समझ रहे हैं कि APS का एग्जाम इसमें एक बहुत तगड़ा एग्जाम होने वाला है। इसका जो रिटर्न एग्जाम है, रिटर्न एग्जाम तगड़ा इसलिए होने वाला है क्योंकि इसकी तैयारी के लिए, इसकी एग्जाम के लिए लोग दसियों साल से प्रतीक्षा कर रहे हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आपको शॉर्ट हैंड के होने के बाद फाइनल जो मेरिट बनती है उसमें हो सकता है कि मेरिट कम जाए, कट ऑफ कम जाए, लेकिन जिनको शॉर्ट हैंड आती है उनको भी रिटर्न एग्जाम तो पास करना ही होगा, तभी वो अपनी शॉर्ट हैंड का प्रदर्शन कर सकते हैं। तो रिटर्न एग्जाम निकालना सभी के लिए बहुत जरूरी है। और रिटर्न एग्जाम कैसे निकालना है, क्या कैसे पढ़ना है, उस पर हम लोग बात करेंगे अपने अपकमिंग वीडियोस के माध्यम से, टेलीग्राम ग्रुप में तमाम बातें करेंगे और उसके माध्यम से आपको बताया जाएगा कि सामान्य ज्ञान में 100 नंबर है तो उस 100 नंबर को कवर करने के लिए कैसे हम लोग उसमें आ, मतलब काम कर सकते हैं। बहुत ज्यादा भी इसमें ध्यान नहीं देना है। अगर मान लीजिए कोई सब्जेक्ट वहां पर उसका बहुत वेटेज नहीं है तो उस पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देना है, ठीक है। और किस पर कितना ध्यान देना है, ये सारी बातें हम लोग अपने टेलीग्राम ग्रुप में या फिर अपकमिंग वीडियोज में करते रहेंगे। और चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।